गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं इंद्रजीत। आप सबको नोटिफिकेशन मिल गया होगा प्रयास एंट्रेंस एग्ज़ाम का। तो अब हम Test series करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा Test series करेंगे ताकि एंट्रेंस एग्ज़ाम में हम अच्छे मार्क्स के साथ आगे बढ़ पाएँ। तो उसी संबंध में आज मैं आपके लिए Science का Test series लेकर आया हूँ। बेहतरीन क्वेश्चंस हैं, आप मेरे साथ जुड़े रहेंगे अंत तक। सारे क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिखाया जाएगा, उसके आंसर्स भी मैं आपको बताऊंगा। कुछ प्रश्न को जो एक्सप्लेन करने के लायक है उसको एक्सप्लेन भी कर दूंगा ताकि आपको इजीली समझ आए। क्लियर? तो देखते हैं सबसे पहला प्रश्न स्क्रीन पर आपको दिखाया जा रहा है। इत्र की बोतल खोलते ही खुशबू चारों ओर फैल जाती है, कारण है। ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन आ विसरण, ऑप्शन ब परिवहन, ऑप्शन स चालक, ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर आ विसरण। अब आखिर ये होता क्या है? तो विसरण जो है गैसों का अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर जाना विसरण कहलाता है। अब इस क्वेश्चन में क्या होगा, इत्र की बात हुई है तो इत्र का मात्रा बोतल में अधिक है और बाहर में कम है, तो इत्र अधिक से कम की ओर जाएगा। इसी प्रक्रिया को, इसी क्रिया को हम क्या कहेंगे, विसरण कहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट, रेत को जिस भी आकार के बर्तन में डालो वह उसी आकार को ग्रहण कर लेता है, आपके अनुसार रेत है। ऑप्शन देखिएगा, आ है आपका ठोस, ब है द्रव, श है गैस और द है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ ठोस, क्योंकि रेत निश्चित स्थान घेरता है। ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन था, आप इजीली इसको कर पाएंगे, समझ भी आ गया होगा आपको। क्योंकि रेत निश्चित स्थान घेरता है वह इसका आकार निश्चित होता है, इसलिए यह कैसा है, ठोस है। ओके, नेक्स्ट, ऐसे पदार्थ जो निश्चित स्थान नहीं घेरते, जिनका आकार निश्चित नहीं होता परंतु निश्चित भार होता है, इसका उदाहरण है। देखिए बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है ये।
ऑप्शन चेक करिएगा। ऑप्शन आ गिलास में रखा पानी, ऑप्शन ब गुब्बारे की हवा, ऑप्शन श कटोरी में रखी शक्कर, ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा गुब्बारे की हवा। गुब्बारे की हवा निश्चित स्थान नहीं घेरता, आकार अनिश्चित होता है, परंतु भार इसका क्या होता है, निश्चित होता है, इसलिए ये ऑप्शन आपका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पदार्थ जो स्थान घेरते हैं तथा जिसका निश्चित आकार तथा भार होता है परंतु बहते नहीं हैं, इसका उदाहरण है। ऑप्शन आ नमक, ऑप्शन ब चाय, ऑप्शन स अगरबत्ती का धुआं, ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर आ नमक। नमक निश्चित आकार व भार इसका होता है, लेकिन ये बहता नहीं है, ठीक है, बह नहीं सकता ये। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, पदार्थ जो स्थान घेरते हैं तथा जिसमें निश्चित भार होता है तथा कोई निश्चित आकार नहीं होता का उदाहरण है। ऑप्शन आ शीतल पेय, ऑप्शन ब चॉकलेट, ऑप्शन सा इत्र की खुशबू, ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। इसके राइट आंसर होंगे ऑप्शन नंबर आ शीतल पेय। शीतल पेय अर्थात cold drinks, just like Pepsi, Coca Cola, Thums Up इत्यादि। एक्चुअली शीतल पेय पदार्थ क्या होंगे ऐसा यदि हम समझें तो ये स्थान घेरेंगे, निश्चित भार होगा इनका तथा कोई निश्चित आकार नहीं होता है। जिस बर्तन में आप रखेंगे उस बर्तन का यह आकार ग्रहण कर लेगा। ओके, ये कोल्ड ड्रिंक्स आपका राइट आंसर हो जाएगा इसमें। फिर नेक्स्ट है आपका, पानी में घुले शक्कर के विलयन में विलायक है। ऑप्शन आ शक्कर व पानी दोनों, ऑप्शन ब शक्कर, ऑप्शन सा पानी, ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर श पानी।
क्योंकि पानी में घुले शक्कर के विलयन में विलायक है, ऐसा पूछा है हमें। तो पानी प्लस शक्कर दोनों मिलेंगे और बनेगा शरबत। पानी विलायक की भांति कार्य करेगा, विलायक अर्थात जिसमें घोला जाएगा उसे विलायक कहेंगे, और शक्कर विलेय की भांति कार्य करेगा, विलेय अर्थात जिसे घोला जाए, तो शक्कर को घोला जाएगा और जिसमें घोला जाएगा, ओके, उसको हम बोलते हैं विलायक। ठीक है, जिसमें घोला जाएगा विलायक, जिसे घोला जाएगा उसे विलेय। तो शक्कर और आपका पानी दोनों मिलकर शरबत बनेंगे और विलायक और विलेय मिलकर विलयन बनते हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पानी। नेक्स्ट, पर्यावरण के निर्जीव घटक का उदाहरण नहीं है। ऑप्शन आ वायु, ऑप्शन ब जल, ऑप्शन स पौधे, ऑप्शन द प्रकाश। तो ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर श पौधे। निर्जीव घटक का उदाहरण नहीं है, बाकी निर्जीव और सजीव तो आप सभी जानते ही हैं। नेक्स्ट, पौधों का हरा रंग होता है जल से, मिट्टी से, क्लोरोफिल से, प्रकाश से। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर श क्लोरोफिल से। क्लोरोफिल के कारण जो पौधे हैं वे हरे दिखाई देते हैं। नेक्स्ट, यदि पौधों में क्लोरोफिल नहीं होगा तो क्रिया नहीं होगी। ऑप्शन आ श्वसन, ऑप्शन ब प्रकाश संश्लेषण, ऑप्शन श प्रदूषण, ऑप्शन द इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण के लिए हरे पौधे चाहिए और हरा रंग आपको मिलेगा क्लोरोफिल के कारण। ठीक है, नेक्स्ट, जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उन्हें कहते हैं। ऑप्शन आ शाकाहारी, ऑप्शन बा मांसाहारी, ऑप्शन स सर्वाहारी, ऑप्शन द उत्पादक। ये क्वेश्चन प्रयास एंट्रेंस एग्जाम में ऑलरेडी आया हुआ है, तो ऐसे सारे क्वेश्चंस मैं आपको करा रहा हूँ जो एग्जाम के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट है। तो आप सभी सारे क्वेश्चन नोट डाउन कर लेंगे। नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। यदि आप नोट्स अच्छे से बनाएंगे तो आपको एग्ज़ाम टाइम में कोई दिक्कत नहीं होगा। यदि आप केवल वीडियो देखते जा रहे हैं, आपके पास नोट्स नहीं है, तो आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं। ओके, सो फ्रेंड्स, आप सभी इसका नोट्स बनाएंगे।
तो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा। चलिए इसका आंसर देखते हैं। ऑप्शन नंबर दा उत्पादक। उत्पादक जो हैं वे स्वयं अपना भोजन बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उत्पादक कौन है? ठीक है, तो उत्पादक अर्थात जो अपना भोजन स्वयं बनाता है, जैसे सारे पेड़ पौधे, इसके सारे उदाहरण होंगे। तो इसके ऑप्शन देखिएगा, आम का पेड़, ऑप्शन ब बकरी, ऑप्शन सा शेर, ऑप्शन दा गाय। तो राइट आंसर हो जाएगा आम का पेड़। सारे जितने भी पेड़ आएंगे वे सभी क्या हो जाएंगे, उत्पादक हो जाएंगे, क्योंकि वे स्वयं अपना भोजन बनाते हैं। नेक्स्ट, किसी भी आहार श्रृंखला में उत्पादक होता है। ऑप्शन आ सबसे अंतिम, ऑप्शन बा बीच में, ऑप्शन शा सबसे शुरुआत में, ऑप्शन दा इसका स्थान निश्चित नहीं होता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सबसे शुरुआत में। उत्पादक सबसे शुरुआत में होता है। उत्पादक को शाकाहारी जो जीव होते हैं वे खाते हैं, फिर उस शाकाहारी जीव को मांसाहारी जीव खाता है। इस प्रकार एक आहार श्रृंखला का निर्माण होता है। जैसे हम उदाहरण के रूप में ले सकते हैं, सर्वप्रथम पौधे हैं, पौधों को हिरण खा गया, हिरण को शेर खा गया, इस प्रकार ये श्रृंखला बनता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी और रेत के मिश्रण को अलग करेंगे। ऑप्शन आ निथार कर, ऑप्शन ब बिनकर, ऑप्शन सा चाल कर, ऑप्शन द फटक कर। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रयास में आया हुआ प्रश्न ही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर शा फटकना, सॉरी निथार कर, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आ निथार कर। फिर नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 14, गेहूं व भूसे के मिश्रण को अलग अलग करने के लिए आप किस विधि का उपयोग करोगे? ऑप्शन आ बिनना, ऑप्शन ब चालना, ऑप्शन सा फटकना, ऑप्शन दा निथारना। ये भी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन आपका। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा फटकना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, ठोस कपूर को गर्म करने पर कपूर वाष्प में बदल जाता है क्योंकि कपूर का ऊर्ध्वपातन, ऑप्शन ब वाष्पीकरण, ऑप्शन स क्रिस्टलीकरण, ऑप्शन द आसवन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ ऊर्ध्वपातन। अब ये होता क्या ऑप्शन को मैं थोड़ा क्लियर कर दूं, देखिएगा इनसे भी क्वेश्चन बन सकता है जो ऑप्शंस है हमारे पास। जैसे ऊर्ध्वपातन, ऊर्ध्वपातन अर्थात ठोस से सीधे गैसीय अवस्था में परिवर्तन होना ऊर्ध्वपातन कहलाता है। वाष्पीकरण, द्रव से वाष्प अवस्था में परिवर्तन होना वाष्पीकरण कहलाता है। क्रिस्टलीकरण, द्रव से ठोस में बदलना क्रिस्टलीकरण कहलाता है। और एक है आपका आसवन, क्वथनांक के आधार पर पृथक्करण करना आसवन कहलाता है। क्लियर। नेक्स्ट, नमक घुले पानी से नमक को अलग करने के लिए पृथक्करण विधि है। ऑप्शन आ आसवन, ऑप्शन ब छानना, ऑप्शन सा वाष्पीकरण, ऑप्शन द क्रिस्टलीकरण। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर श वाष्पीकरण। नेक्स्ट, समुद्र के पानी से नमक को बनाया जाता है। नमक बनाने के लिए इस विधि का उपयोग होता है। ऑप्शन आ आसवन, ऑप्शन ब वाष्पीकरण, ऑप्शन सा क्रिस्टलीकरण, ऑप्शन द छानना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब वाष्पीकरण। क्लियर। ये भी बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है आपका। दूध से दही का बनना है, मंद परिवर्तन, तीव्र परिवर्तन, दोनों परिवर्तन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ मंद परिवर्तन। क्वेश्चन नंबर 19, उत्क्रमणीय परिवर्तन का उदाहरण है। ऑप्शन आ पानी से बर्फ बनना, ऑप्शन ब कागज का जलना, ऑप्शन स भूकंप का आना, ऑप्शन द दूध से दही का बनना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ पानी से बर्फ बनना उत्क्रमणीय परिवर्तन का उदाहरण है। उत्क्रमणीय परिवर्तन अर्थात देखिए इसमें क्या होगा, रिवर्स होगा। जैसे जल को आप गर्म करेंगे वाष्प बन जाएगा, वाष्प को ठंडा करेंगे जल बन जाएगा, फिर जल को ठंडा करेंगे तो बर्फ बन जाएगा। समझ गए? इस प्रकार ये प्रक्रिया चलता रहता है। फिर लास्ट क्वेश्चन है, वर्षा का होना परिवर्तन है।
अवांछनीय, वांछनीय, अवांछनीय व वांछनीय दोनों, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सा, अवांछनीय व वांछनीय दोनों। तो ये रहे आपके शानदार साइंस के 20 क्वेश्चंस। आने वाले टेस्ट सीरीज में हम और भी दूसरे सब्जेक्ट के जैसे कि maths, English, Hindi, social science और आजकल नया टॉपिक जुड़ गया है जीके, छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान, और एक नया है मानसिक योग्यता के लिए, तो उनके भी क्वेश्चंस हम आपको कराएंगे। आपको डेली रोज़ नया वीडियोस हम प्रोवाइड करेंगे। सारे वीडियोस आप अच्छे से कवर करें और प्रयास में अपना स्थान सुनिश्चित करें। ठीक है friends, thank you so much for listening and watching my video. यदि आप चैनल में पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करें। Thank you so much.